नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी प्रेगनेंसी के एक ऐसे लक्षण के बारे में जो सबसे पहले महिलाओं में दिखाई देते हैं। अगर आप निरंतर रूप से प्रयास कर रही हैं जल्द से जल्द कंसीव करने के लिए और आप हर महीने ये जानने की काफ़ी ज़्यादा इच्छा रखती हैं डेट आने से पहले आपके कि आप प्रेगनेंट हैं या नहीं, तो इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें। देखिए फ्रेंड्स, आज मैं बताने वाली हूँ कि वजाइनल डिस्चार्ज जब प्रेगनेंसी कंसीव हो जाती है तब किस प्रकार की होती है, क्योंकि बच्चा आपके यूट्रस में होता है। यूट्रस का जो सेंटर पॉइंट होता है यानी मुख्य द्वार, वो होता है आपका वजाइना। जैसे ही बच्चा इम्प्लांट हो जाता है आपकी यूट्रस के अंदर, वैसे ही वजाइना से डिस्चार्ज होने लग जाता है। लेकिन ये डिस्चार्ज किस प्रकार का होता है, इसको जानने से पहले आपको मैं ये बताती हूँ कि implantation क्या होता है। जब आपके पार्टनर के सेल आपके egg के साथ मिल जाते हैं और फर्टिलाइज्ड हो जाते हैं, उसके बाद ये एंडोमेट्रियम की दीवार से जाते हैं इम्प्लांट होने के लिए। इसे गर्भ की दीवार के नाम से भी जाना जाता है। बॉडी में कई सारे ऐसे रिएक्शन होते हैं केमिकल, जिसकी वजह से जो आपकी यूट्रस होती है उसकी लाइनिंग थोड़ी सी मोटी हो जाती है और गद्देदार हो जाती है, जिसको एंडोमेट्रियम कहा जाता है। जब इसमें जाकर ये सेल जो बहुत छोटा होता है, जाइगोट होता है, ये जाकर के यहाँ पे इम्प्लांट हो जाता है, तो फिर क्या होता है फ्रेंड्स कि आपके शरीर के अंदर बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस होना स्टार्ट हो जाते हैं और इसी में आपको डिस्चार्ज फील होना स्टार्ट हो जाता है। ये डिस्चार्ज आपकी डेट आने के कुछ दिन पहले आपको महसूस होगा और इसी के साथ साथ कई सारी महिलाओं को जब प्रेग्नेंट हो जाती हैं तो पहले, दूसरे और तीसरे महीने में ज़्यादा भी होता है। ये डिस्चार्ज बिल्कुल क्रीमी होता है फ्रेंड्स, क्रीम के कलर का ही होता है। और ये जब भी आप यूरिन पास करने जाएंगे या फिर जब भी आपको इस तरीके का डिस्चार्ज फील होगा नीचे से और इसको आप फिंगर्स में लेंगे तो बिल्कुल क्रीम के जैसा दिखाई देता है। ये बिल्कुल स्ट्रेच नहीं होगा और ये टूटता है, यानी जब हाथों में लेते हैं आप तो ये टूटता है लेकिन क्रीम के जैसा, और थोड़ा सा आपको जो है ये स्लिपरी सा फील होता है। लेकिन फ्रेंड्स, अब आपका ये भी जानना जरूरी है कि ये डिस्चार्ज होने के पीछे क्या रीज़न होता है। जब आपके शरीर के अंदर एक बच्चे का निर्माण शुरू हो जाता है, प्लासेंटा डेवलप होना शुरू हो जाता है, तो बच्चे को किसी भी इन्फेक्शन से बचाने के लिए शरीर अपने आप को प्राकृतिक रूप से तैयार करता है और बच्चे को सेफ रखने के लिए, किसी भी बाहरी संक्रमण से बचाने के लिए ये डिस्चार्ज होने लग जाता है फ्रेंड्स। तो ये नॉर्मल होता है और ये पहले के कुछ महीनों में होता है, फिर अपने आप ही कम हो जाता है और ख़त्म हो जाता है। लेकिन फ्रेंड्स, अगर डेट आने के पहले आपको इस तरीके का डिस्चार्ज फील हो रहा है, इसके साथ ही आपको और भी कुछ symptoms दिखाई दे रहे हैं, वोमिटिंग टेंडेंसी है, मॉर्निंग सिकनेस आपको हो रही है, बहुत ज़्यादा वीकनेस हो रहा है, तो ये सारे लक्षण प्रेग्नेंट होने के ही होते हैं। I really hope आप अब समझ गए होंगे प्रेग्नेंट होने के प्रारंभिक लक्षण कौन से होते हैं और ये 100% आपकी प्रेगनेंसी को कंफर्म कर सकता है, लेकिन एक हद तक कर सकता है। इसके बाद भी कई सारी महिलाएं यहाँ पे ही प्रेगनेंसी टेस्ट करने लगती हैं, तो उन सभी से रिक्वेस्ट रहेगा फ्रेंड्स, जो आपके symptoms होते हैं उसको देखने के बाद पीरियड डेट मिस होने का वेट करें, उसके बाद वन वीक के बाद आप प्रेगनेंसी टेस्ट करें।
तभी आपकी प्रेगनेंसी जो है वो कंफर्म हो पाएगी हंड्रेड परसेंट कि आप प्रेग्नेंट हैं या फिर नहीं है। ये जो लक्षण मैंने आपको बताए हैं ये बहुत हद तक 99.9 परसेंट तक सही होते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप फ्रीक्वेंटली कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हम फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना रखिए ख्याल। टेक केयर दोस्तों, बाय बाय।